हेलो स्टूडेंट, ये क्लास डीआरटी फ़र्स्ट ईयर के लिए है, जिसमें अपना सब्जेक्ट है रेडियोग्राफी फ़र्स्ट पोजीशनिंग। अभी अपने स्टार्ट करते हैं मास मिनिएचर रेडियोग्राफी यानी कि M M R. Mass miniature radiography क्या होता है? Radiograph technique for diagnosing tissue by dividing in it into small size is called mass miniature radiography यानी कि एम एम आर। यानी यह रेडियोग्राफिक टेक्निक है जिसके द्वारा किसी भी मास को या किसी भी लीजन को, किसी भी टिश्यू को छोटे छोटे साइज में बांट के देखा जाता है। यानी जैसे कि अपने चेस्ट का भी हो गया, चेस्ट के लिए क्या किया जाएगा, बहुत सारे छोटे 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 यानी एक इंटू एक, एक इंटू एक की फिल्म की साइज फिल्म लेंगे, एक इंटू एक साइज़ की, और उसमें बहुत सारी फिल्मों में अपने चेस्ट का व्यू लिया जाएगा। यानी इससे क्या होता है, जो अपने को डायग्नोस करनी होती है, जो चीज़ मैग्निफिकेशन करनी होती है, वो अपने को क्लियरली सीन हो जाती है। यानी एक बड़े पार्ट का अपने छोटे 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 भाग में डिवाइड करके और उसकी इमेज लेना क्या कहलाता है, M M R, mass miniature radiography. In 1985 doctor Aubrey introduced MMR for diagnosis of pulmonary TB and some other active disease of lungs in early stage. उन्नीस सौ पचानवे में डॉक्टर ओब्रे ने एब्रे ने एमएमआर की इंट्रोडक्स इंट्रोड्यूस किया था, यानी एमएमआर को समझाया था, जिसमें इन्होंने जैसे कि पल्मोनरी टीबी हो गई या पल्मोनरी कोई भी डिजीज़ होगी जो लंग्स की डिजीज़ होती है, या लंग्स के अंदर कोई भी और डिजीज़ होगी जो अर्ली स्टेज में है, उसको डायग्नोस करने की प्रक्रिया इन्होंने बताई थी।
आज का अपना टॉपिक है मास मिनिएचर रेडियोग्राफी यानी एम एम आर आज अपने पढ़ेंगे।
To play important role in examination of complete chest, जैसे कि अपने को कंप्लीट चेस्ट की इमेज लेनी है तो उसके अंदर इसका मेन रोल रहता है। इसके बाद बात करें अपने इसके इक्विपमेंट्स के, इक्विपमेंट्स क्या क्या होंगे। एक्सरे सोर्स, एक्सरे सोर्स में दो प्रकार का होता है, रोटेटिंग एनोड ट्यूब और स्मॉल फोकल स्पॉट। और सेकंड है ब्राइट फ्लोरेसेंट स्क्रीन, कैमरा। ये इसके क्या है, इक्विपमेंट्स है जो अपने एमएमआर यूज में लेते हैं।
उसके बाद नेक्स्ट देखो, अपने को बता रखा है कि two types film is used. अपने जो फ़िल्म यूज़ करते हैं वो MMR में दो टाइप्स की फ़िल्म यूज़ में लेते हैं, फोर इंटू फाइव की और वन इंटू वन की। यानी अपने दो छोटी छोटी इमेज यूज़ में लेते हैं। अब मैंने आपको यही बताया था, किसी बड़े पार्ट को छोटे छोटे पार्ट में डिवाइड करके देखना ही MMR कहलाता है। तो उसमें अपने दो साइज़ की फ़िल्म लेते हैं, फोर इंटू फाइव की और वन इंटू वन की। तो फोर इंटू फाइव की फ़िल्म में देखो पहले, film is used when target region is large and and disease is not so on other part. Four into five की फ़िल्म अपने तब यूज़ में लेते हैं जब जो अपना टारगेट है वो थोड़ा बड़ा हो और डिजीज़ है वो अपने को अदर पार्ट्स में सीन नहीं हो रही है, तब अपने क्या करेंगे, फोर इंटू फाइव के साइज़ की फ़िल्म का यूज़ में लेते हैं। Resolution is low so commonly it is not used. इसका जो रेजोल्यूशन होता है, इमेज की क्वालिटी जिससे बनती है वो थोड़ा कम होता है, तो इसको अपने ज़्यादातर यूज़ में इमेज को नहीं लेते हैं। अब उसके बाद अपने बात करते हैं वन इंटू वन फ़िल्म के साइज़ की, यानी वन इंटू वन की फ़िल्म यूज़ में लेते हैं। देखो कॉमनली यूज्ड, ये फ़िल्म क्या है, बहुत ज़्यादा और कॉमनली यूज़ में ली जाती है। रेजोल्यूशन इज़ हाई यानी गुड क्वालिटी, इसका रेजोल्यूशन भी हाई होता है जिसके जिससे इमेज की क्वालिटी भी अच्छी रहती है। उसके बाद अपने बात करते हैं फिल्म प्रोसेसिंग की, फिल्म को प्रोसेस कैसे करवाया जाएगा। तो देखो firstly film is fixed on 14 into seventeen frame, then film processing is same as other X-ray film. पहले अपने क्या करेंगे, अपने पास वन इंटू वन की जितनी भी फिल्म्स हैं उनको अपने चौदह सत्रह के कैसेट पे फिक्स करेंगे। यानी अपन ने बहुत सारे one into one, one into one की फिल्म्स ले ली, अब उसको अपने चौदह सत्रह के कैसेट पे फिक्स कर देंगे। अगर चाहें तो अपने उस पर को बारह पंद्रह की कैसेट पे भी फिक्स कर सकते हैं। यानी जिस हिसाब से अपने पास फिल्म्स हैं उसी हिसाब से अपने दूसरी फिल्म पे इसको सेट कर देते हैं। और उसके बाद जो नॉर्मल प्रोसेस रहती है फिल्म प्रोसेसिंग की, सेम वही प्रोसेस इस फिल्म की रहती है। यानी उसके बाद जैसे अपने डेवलपिंग की, रिंजिंग की, वॉशिंग की, ड्राइंग की, सेम वही प्रोसेस अपने इन फिल्म्स का रहता है।
नेक्स्ट देखो, some case no washing of film because water show fog on unexposed region of film. कई बार हम क्या करते हैं कि वाटर से फिल्म को वॉश नहीं किया जाता है, जो वॉशिंग की प्रोसेस होती है वो नहीं करवाई जाती है, क्योंकि जो वाटर होता है वो अनएक्सपोज्ड रीजन के ऊपर फोगिंग दिखाने लग जाता है, इसलिए अपने वाटर से इसको धोते नहीं है, नहीं या कई बार अपने जो वॉश की प्रोसेस होती है वो नहीं करवाते हैं। Care should be taken to avoid the collection of dust on the wet side. जब अपने को क्या है फिल्म का कलेक्शन करना है या जब अपने फिल्म की प्रोसेसिंग करवा रहे हैं तो अपने को ध्यान रखना होता है कि जो वेट साइड है उस पर डस्ट का कलेक्शन ना हो, तो इसकी भी अपने को क्या है केयर करनी पड़ती है। अब अपने बात करते हैं फिल्म क्वालिटी की। फिल्म की क्वालिटी को अपने कैसे इंक्रीज कर सकते हैं। Good quality of film is needed for, अगर अपने को इमेज की क्वालिटी गुड लेनी है तो उसके लिए अपने को क्या क्या आवश्यकता होती है, क्या क्या चीज़ सेट करनी होती है। एक्सपोजर टाइम लो, यानी एक्सपोजर टाइम को कम करना पड़ेगा, फोकल स्पॉट कम करना पड़ेगा, एक्सपोजर फैक्टर सफिशिएंट, यानी एक्सपोजर फैक्टर सफिशिएंट देने पड़ेंगे। यानी अपने एक्सपोजर टाइम कम कर दिया, फोकल स्पॉट कम कर दिया और एक्सपोजर फैक्टर उसको अपने सफिशिएंट देते हैं, ना ज़्यादा होने चाहिए ना कम होने चाहिए, जिससे अपने इमेज की क्वालिटी बहुत अच्छी रहती है। Normally PA view of chest, ज़्यादातर अपने नॉर्मली चेस्ट का पीए व्यू ही किया जाता है। यानी चेस्ट के लिए अपन ने बताया था कि अपने MMR कर रहे हैं, तो अगर चेस्ट का व्यू ले रहे हैं तो अपने चेस्ट का पीए व्यू ही लिया जाता है। ये अपनी MMR यहाँ पे कंप्लीट होती है। यानी MMR क्या थी कि किसी बड़े टिश्यू को स्मॉल साइज में डिवाइड करके देखने की प्रोसेस होती है, वही अपनी मास मिनिएचर रेडियोग्राफी कहलाती है। इसकी स्टार्टिंग की गई थी 1985 में। इसमें अगर दो प्रकार की इमेज यूज में ली जाती है, वन इंटू वन की और फोर इंटू फाइव की। जो फोर इंटू फाइव की इमेज है वो अगर बड़ा टिश्यू है तो उसके लिए यूज़ में ली जाएगी, और इसका रेजोल्यूशन क्या थोड़ा कम होता है तो इसको अपने नॉर्मल यूज़ में कम लेते हैं। और जो अपने वन इंटू वन की फिल्म है इसका रेजोल्यूशन बहुत अच्छा होता है, तो ये कॉमनली यही ज़्यादातर यूज़ में ली जाती है। और इसकी फ़िल्म प्रोसेसिंग क्या रहती है कि देखो, जो अपने चौदह सत्रह का फ्रेम लेंगे या कोई बारह पंद्रह का फ्रेम लेते हैं, उस फ्रेम पर अपने वन इंटू वन साइज़ की जो जितने भी फ़िल्म है उन सारों को फिक्स कर लिया जाता है। फिर जो अपनी नॉर्मल प्रोसेस रहती है फ़िल्म को प्रोसेस करवाने की, वो यानी डेवलप करवाने की, वही अपने प्रोसेसिंग रखते हैं। इसमें अपने कई बार क्या करते हैं, फ़िल्म को वॉशिंग नहीं करवाते हैं। क्यों नहीं करवाते हैं कि कई बार कई केस में जो फ़िल्म है वो फोगिंग दर्शाने लग जाती है, जो अनएक्सपोज्ड जहाँ पार्ट बचा हुआ है वहाँ पे वाटर क्या है, फोगिंग दिखाना स्टार्ट कर देगा। इसलिए कई केस में फ़िल्म को वॉश नहीं किया जाता है। और फ़िल्म को प्रोसेस करवाते टाइम हमें पूरी सावधानी बरतनी पड़ती है कि इसके वेट साइड में कोई डस्ट ना आ जाए या इसको हैंडलिंग सबसे अपने अच्छी तरह करनी पड़ती है। उसके बाद अपने इमेज क्वालिटी की बात करें तो इमेज की अच्छी क्वालिटी के लेने के लिए अपने को एक्सपोजर टाइम कम करना पड़ेगा, फोकल स्पॉट कम करना पड़ेगा और एक्सपोजर को सफिशिएंट देना पड़ेगा। ये अपनी क्या है, MMR कंप्लीट होती है। इसके बाद अपना नया टॉपिक है मैक्रो रेडियोग्राफी यानी मैग्निफिकेशन टेक्निक। मैक्रो रेडियोग्राफी क्या होती है? It is a production of an enlargement radiology image. जो इमेज होती है अपने उसको बड़ा करके देखने की टेक्निक, यानी किसी भी अपने पार्ट की इमेज ले रहे हैं तो उसको बड़ा करके देखने की टेक्निक क्या कहलाती है? Macro radiography. Two points must be needed. इसमें अपने दो पॉइंट्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं मैक्रो रेडियोग्राफी करते टाइम। फोकल स्पॉट एरिया कम होना चाहिए और एक्सपोजर टाइम कम होना चाहिए। प्रिंसिपल ऑफ मैग्निफिकेशन यानी मैक्रो रेडियोग्राफी कर रहे हैं उसका प्रिंसिपल क्या रहेगा? A degree of magnification depends upon the ratio of focus film distance to focus object distance. ये मैग्निफिकेशन किस पर डिपेंड करता है कि एक रेशियो होता है किसका, फोकस टू फ़िल्म डिस्टेंस और फोकस टू ऑब्जेक्ट डिस्टेंस का जो रेशियो है इस पर मैग्निफिकेशन डिपेंड करता है।
यानी M is equal to F F D upon F O D, यानी film to focus distance distance upon film to object distance. For good resolution and good quality for of image F F D is twice than F O D. यानी अपने को इमेज के गुड रेजुलेशन और गुड क्वालिटी के लिए जो एफ एफ डी होती है वो एफ ओ डी से दुगनी होनी चाहिए। यानी एफ एफ डी क्या है, दुगनी होनी चाहिए और एफ ओ डी क्या है, आधी होगी। जो फोकस टू ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है उससे focus to film distance double होनी चाहिए। यह देखो, यहाँ अपने को डायग्राम बना के समझाया गया है। पेशेंट के पीछे क्या है, एक्सरे ट्यूब है और आगे की साइड में क्या है, अपने फिल्म को दिखा रखा है, यानी ऑब्जेक्ट को, ऑब्जेक्ट अपना पेशेंट हो गया। तो देखो मास मिनिएचर रेडियोग्राफी, तो अपना वो प्रोसेस हो गया कि अपने अलग अलग करके देखते हैं। इसी में अपने क्या है, मैक्रो रेडियोग्राफी। तो इसमें क्या लिखा था, इमेज की गुड क्वालिटी और गुड रेजोल्यूशन के लिए क्या करना चाहिए, जो एफ एफ डी है वो एफ ओ डी की दुगनी होनी चाहिए। यानी फोकस टू ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है उससे focus to film distance double होनी चाहिए। तो देखो अपने इसमें जहाँ अपने एक्सरे बी में वहाँ से फोकस टू ऑब्जेक्ट डिस्टेंस आधी हो गई और focus to film distance patient के आगे वाली हो गई। यानी जो फोकस टू फिल्म डिस्टेंस है वो डबल है एक्सरे ट्यूब से लेके कैसेट तक, और जो फोकस टू ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है वो उसकी आधी है। यानी पेशेंट क्या है, एक्सरे फिल्म और एक्सरे ट्यूब के बीच में खड़ा है। उसके बाद अपने बात करते हैं टाइप ऑफ पार्ट्स, यानी इसके जो डिपेंड ये किस पे करता है। देखो अंडर कोच ट्यूब, जब क्या है ट्यूब क्या है अंडर कोच हो, कोच के नीचे हो, काउच के जब नीचे ट्यूब होगी तब क्या होता है, in this technique cassette is in the air या अबव द टेबल. तो इस प्रोसेस में जो कैसेट होती है वो टेबल के ऊपर की साइड में रहती है। देखो नॉर्मली अपने को पता लग रहा है कि जब एक्सरे ट्यूब टेबल के नीचे होगी तो कैसेट है वो एक्सरे टेबल के ऊपर रहेगी। सेकंड पॉइंट है over couch tube, cassette is below the table या टच द फ्लोर. जब कैसेट क्या है टेबल के ऊपर होगी, सॉरी जब अपनी क्या है एक्सरे ट्यूब टेबल के ऊपर होगी तो कैसेट अपने टेबल के नीचे होगी। इसमें अपने को दोनों बताया गया अंडर काउच ट्यूब, यानी जब ट्यूब है वो काउच के नीचे है तो कैसेट क्या हो जाएगी, एयर में हो जाएगी, यानी टेबल के ऊपर हो जाएगी। और ओवर काउच ट्यूब, जब ट्यूब का है काउच के ऊपर है तब अपनी जो एक्सरे फिल्म है वो कहाँ हो जाएगी, टेबल के नीचे हो जाएगी। Normally it is done in supine position because of less chance of blurring. जो ये प्रोसेस है वो सुपाइन पोजीशन में की जाती है क्योंकि जिसमें क्या है ब्लरिंग होने के चांसेस कम हो जाते हैं। अगर पेशेंट खड़ा है तो पेशेंट हिल भी सकता है, इमेज अपनी ब्लर भी हो सकती है। अगर पेशेंट सुपाइन पोजीशन में है तो जो ब्लर होने के चांसेस है वो कम हो जाते हैं। नेक्स्ट है no need of grid because space between object and film prevent the oblique scatters from reaching the film. अपने को इसमें ग्रिड की आवश्यकता नहीं होती है क्योंकि जो ऑब्जेक्ट और फिल्म की डिस्टेंस है वो पहले से ही थोड़ी ज़्यादा होती है, जिससे जो ओब्लिक स्केटर्स है यानी थोड़ी इमेज स्केटर्स होगी और उसके बाद में फिल्म तक पहुंचती है, यानी जो अपनी एक्सरेज है वो स्कैटर्ड होकर ही फिल्म तक पहुंचती है। अगर अपने ग्रिड लगा देंगे तो वो क्या करेगी, स्कैटर्ड रेडिएशन को रोक लेगी, जिससे इमेज अच्छी नहीं आ पाएगी। इसलिए जो स्कैटर्ड रेडिएशन वो भी अपने को चाहिए होती है, इसलिए अपने ग्रिड का यूज़ नहीं करेंगे। रेडिएशन डोज, अब अपने इसमें रेडिएशन डोज कितनी यूज़ करेंगे। Radiation dose is reduced because not use grid. अपने क्या है, ग्रिड का यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो जो रेडिएशन डोज यूज़ में कर रहे हैं वो अपने डोज कम यूज़ में लेते हैं। अब नेक्स्ट अपने बात करते हैं इसके इंडिकेशंस के, ये किस किस कंडीशन में ये प्रोसीजर किया जाता है। इन साइलोग्राफी, अगर अपने कोई भी साइनस हो गया है तो उस कंडीशन में अपने ये प्रोसीजर किया जाता है। रिनेल आर्टरियोग्राफी, अगर रिनेल की कोई भी आर्टरी की रेडियोग्राफी कर रहे हैं तो उस कंडीशन में भी अपने प्रोसीजर यानी मैक्रो रेडियोग्राफी यूज में लिया जाता है। कार्पल एंड टार्सल बोन्स, जब अपने कार्पल और टार्सल बोन्स का व्यू ले रहे हैं तब भी अपने क्या मैक्रो रेडियोग्राफी यूज में लेते हैं। ये अपना मैक्रो रेडियोग्राफी कंप्लीट होता है।
इसके बाद इसी का एक छोटा टॉपिक और है MICRO radiography. यानी पहले अपन ने क्या किया था, मैक्रो रेडियोग्राफी किया था, जिसमें अपने क्या है टिश्यू को बड़ा करके देख रहे थे। अब अपने करें हैं MICRO radiography, यानी कि स्मॉल साइज में देखना। It is a technique which used for radiography of micro lesion of tissue. यह वह रेडियोग्राफी है जिसमें अपने टिश्यू को माइक्रो लीजन में देखा जाता है, यानी स्मॉल साइज में देखा जाता है। इसमें जो लीजन होता है वो स्मॉल भी हो सकता है और थिन भी हो सकता है, यानी छोटा भी होता है और थिन भी होता है। प्रॉपर्टीज ऑफ एक्सरे इक्विपमेंट्स, जो अपने MICRO radiography में एक्सरे इक्विपमेंट्स यूज में लेते हैं उसकी क्या प्रॉपर्टी रहती है। फोकल स्पॉट एरिया कम होना चाहिए, एक्सपोजर टाइम भी अपना कम होना चाहिए और एक्सपोजर फैक्टर वो सफिशिएंट रहते हैं, तब अपने क्या है इक्विपमेंट्स बिल्कुल सही होते हैं और इमेज अच्छी आती है। In this technique grid is not used because scattering is very less because lesion is thin and small. इस टेक्निक में अपने ग्रिड का यूज़ नहीं करते हैं क्योंकि जो अपनी स्कैटरिंग होती है वो बहुत ज़्यादा कम होती है, इसलिए अपने को ग्रिड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और जो अपना लीजन है वो भी थिन होता है या फिर स्मॉल होता है, इसलिए अपने को ग्रिड की आवश्यकता नहीं होती है। This technique is used in some breast cases. ये टेक्निक क्या है, जो ब्रेस्ट के केसेस होते हैं, ब्रेस्ट के व्यूज लिए जाते हैं, उसमें यूज में ली जाती है। In these days micro radiography is alter by CT scan and MRI. इन दिनों में जो MICRO radiography है उसको सीटी स्कैन में या एमआरआई में चेंज कर दिया गया है। MICRO radiography की जगह सीटी स्कैन या एमआरआई की जाती है। देखो अपने मैक्रो रेडियोग्राफी थी उसमें क्या किया जाता है, कोई भी लीजन होता है या कोई भी टिश्यू होता है उसको बड़े साइज में करके देखा जाता है। और जो MICRO radiography होती है उसमें क्या किया जाता है, कोई भी टिश्यू को या जिस चीज़ का अपने व्यू ले रहे हैं उसको छोटे साइज में करके देखा जाता है। और जो MMR है, मास मिनिएचर रेडियोग्राफी है, उसमें किसी भी बड़े पार्ट को छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड करके और उसकी इमेज बना के उसको देखा जाता है। यानी ये अपने आज MMR mass miniature radiography, macro radiography और MICRO radiography कंप्लीट होता है। आगे पढ़ेंगे अपने नेक्स्ट क्लास में। Thank you.